तो दोस्तों आपको मालूमी होगा एसमूल हमेशा अपना कुछ न कुछ नए अपडेट्स करता ही रहता है तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एसमूल के नए अपडेट्स में आपको कैसे साउंड के सेटिंग्स करना है जिसे आउटपुट का रिजल्ट फुल एच्टी और ओरिजिनल एस्टूडियो जैसे आपका आवाज आए तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको सॉंग बुक में जाना है जो भी सॉंग सर्च करना है जो भी सॉंग गाना है यहाँ पर आप सर्च कर लेंगे फॉर एक्जांपल में यह सर्च करता हूँ अब आपको डारेक्ट कोई सॉंग या कोई ट्रैक आपको ऐसे ही प्ले करना है सी ओल पे क्लिक करिए यहाँ पे दो चार ट्रैक आपको बहुत सारे दखी यहाँ पे मिल जाएंगे तो आपको टॉप में जो आप चार पांच देख रहे हैं उनको प्ले कर लेना है आपको कुछ इस तरह से उपर से प्ले करेंगे तो यहाँ पर यह चेक करना है किसका जो साउंड है म्यूजिक का बीट्स है वो बिल्कुल ओरिजिनल जैसे है और बैक्डाउंड में नौइज नहीं है क्योंकि आपके संग जो डुएट करता है जो उनको यह बैक्डाउंड नौइज पसंद नहीं होता है जो बैक्डाउंड में ओरिजिनल सिंगर के आवाज कुछ-कुछ आते रहता है यह सब उन्हें पसंद नहीं आता है तो ऐसे ट्रैक का आउटपूट का रिजल्ट अच् जो होता है आप किसी दूसरे के साथ जोइन करते हैं डुएट के लिए अपना इन्वाइट करने के लिए ग्रूप संग होता है बहुत सारे एक ही कुलैब में आते हैं सोलो सिंगल गाने के लिए होता है तो चलिए हम डुएट पे क्लिक करते हैं यहां पर पार्ट वन पार् औरिजिनल सौंग में तो वोही पार्ट आपको सेलेक्ट करना है फॉर एक्जामपल मैं पार्ट वन सेलेक्ट करता हूँ अब मैं आपको यहां बता दूं क्या क्या फंक्षन है सबसे पहले आपको अगर वीडियो कोलाब करना है तो याद रखे डारेक्ट कैमरा ओन करके मत ग function दिया है जो आप camera off करके पहले audio mode में गा लीजिए फिर बात में आप उसे वीडियो के साथ expression एड़ कर लीजिए तो दोनों आपका बहुत ही जबरदस्त होता है यहाँ पे 90% लोग यही यूज करते हैं तो चली हम audio mode में आपको बताते हैं बाकी बटन क्या है उपर में जो देखने हैं यह माइक वाला यहाँ पे होता है vocal volume जब आप गाते हैं तो भी वहाँ पे नीचे में आपको यह सो करेगा तो यह मैं बता दू क्या होता है यह आपके वाइस के feedback के लिए होता है मतलब आप जो गाते हैं वह वापस आपको सुनाई देता है इससे आपको पता चलता है जो मैं क्या गा रहा हूं कितने level में हूं music से कितना आगे या पीछे हूं या perfect हूं तो इसको लोग कु आपको रखना है 50 के आसपास रखना है क्यों क्योंकि अगर 100 कर देते हैं तो आपका ही आवाज पूरे सुनाई देगा music वहाँ पर कुछ नहीं सुनाई देगा तो ऐसे मैं आपको पता नहीं चलेगा जो कौन से छोटे छोटे bits पर क्या notes लगाना है क्या scale है क्या उसका सूर बनेगा तो इसके लिए आपको 50 के आसपास रखेंगे तो आपको music भी सुनाई देगा अपना वाइस भी तो यह समझ गया अब चलिए हम fx पर चलते हैं तो fx से पहले मैं आपको दिखा दो यह जितने भी आपको effect दिख रहा है यह वीडियो effect होता है यहाँ पर आप जैसे हम fx में आपको दिखा देते हैं क्या सब है इसमें ही आपको मिल जाएगा audio effect तो यहाँ पर धेर सारे मिल जाएंगे आप कोई song प्ले करके बाद में भी add कर सकते हैं पहले भी लेकिन मैं आपको recommends करूंगा हमेसा आप super studio ही audio effect रखेगा super studio का sound quality balance जो होता है बहुत ही अच्छा और original जैसा होता है अब इसमें आपको pane पे क्लिक करना है यहाँ पे आपको reverb character और reverb amount मिल जाएगा तो मैं आपको बता दू रिवर्व character होता है voice के character जो होता है उसको signing देने के लिए होता है और reverb amount जो होता है आपके voice के vibration यान की गुंजने के लिए होता है तो कुछ लोग इसक थोड़ा सा आपको 50 60 70 की बीच में ही आपको रखना है music के हिसाब से ठीक है और reverb amount को कभी भी 50 से जादे मत रखेगा इसे क्या होगा आपके voice बहुत ही जादे गुंजने लगेगा मतलब ऐसे लगेगा जब कुए में आप जोर से बोलते हैं तो return आता है ना voice वही आपको हो जाएगा तो output का result अच्छा नहीं आएगा तो इसको आप लगभग मतलब 30 35 40 45 50 ऐसे ही रखना है ठीक है इस पर मैंने प्रूपर वीडियो बना दिया है अब वहां से देख सकते हैं मैंने एक demo भी दिया है अब आपको done कर देना है अब आपको क्या करना है इसके बाद recording record कर लेता हूं उसके बाद मैं आपको बताता हूं एक और चीज में बता दू दूस्तों इसमें एक नया जो अभी आया है updates में आप lyrics को कुछ इस तरह से आगे पीछे कर सकते हैं मतलब यहां से आपने गाया यहां पे लगाया जो फिर से मैं गलत का दिया तो पहले क्या होत होता था restart करना पड़ता था लेकिन आप lyrics को इस तरह से scroll कर सकते हैं up down जो भी पार्ट आपका मिस हो गया मालीजे आपने इतना गाया यह गलत हो गया तो आप यहीं से गाएंगे पिछले वाला आपका record delete नहीं होगा तो यह बहुत ही अच्छा features है चलिए हम आप record करके आपक record के बाद कुछ settings बच गया है वो भी आपको बता देते हैं यह दोस्तों मैंने गा लिया है आप भी एक लाइन इसे एक बार सुन लीजिए अब मैं आपको settings बताता हूँ क्या क्या है देखते हैं sound मतलब गाने के बाद बहुत साड़े नया नया settings आ गया है तो सबसे पहले उपर में यह देख रहे हैं यह होता है दोस्तों voice match यानि कि वोकल जो आपका थोड़ा सा नेनो सेकेंड आगे पीछे हो जाता है music से तो इसको आप adjust कर सकते हैं for example अभी आप देखें दिल तो यह चाहे हर पल तुम्हें हम बस यूई बतला आपको इसको क्या करना है सॉंग को प्ले कर देना है आगे पीछे करना है और आपको जब लगे यह परफेक्ट हंडेट परसेंट एक एक बीट्स पे मेरा वोकल जा रहा है वहां पर आपको इससे रख देना है माइनस करेंगे तो क्या होगा वोकल थोड़ा सा पीछे होगा म्यूजिक से प्लस करेंगे तो वोकल आगे जाएगा अब आपको यह खुद डिसाइड करना है कि आपका वोकल जो है वोकल वॉल्यूम यानि वोकल जो गाना गाय है म्यूजिक से आगे हो गया है या पीछे हो बल मैं इसको play करके इसको adjust करें दिल तो ये चाहे हर पल तुम्हें हम बस यूई देखा तो इसको आप minus plus कर सकते हैं plus में भी आपको एक से ज़ादे नहीं रखना है minus में भी एक से कम नहीं रखना है क्योंकि इससे क्या होगा minus ज़ादे करेंगे तो आपका vocal volume बहुत कम हो जाएगा music ज़ादे सुनाई देना मतलब music ज़ादे सुनाई देगा तो ये हमेशा rules होता है जो music के level से 20% vocal का volume ज़ादा ही रखना चाहिए मतलब थोड़ा सा ज़ादा ही रहना चाहिए अब decide आपको करना है कि आपके musical level कौन सा है आप slow song गा रहे हो मतलब melodious song या high beats के गा रहे हो उसी हिसाब से इसे आगे पिछे plus कर लिजेगा ठीक है अब चलते हैं FX पे तो ये मैं आपको अभी बता दिया था यहाँ से फिर से आप देख लिजे यह super studio है आपको नीचे से लेना है आपको उपर में जो भी effect लेना है आप ले सकते हैं लेकिन इस पे करेंगे तो नया effect आपको हमेशा यहाँ पे देखिए DJ में आ गया है ने DJ style यह नहीं आपको हमेशा super studio लेना है और मैंने reverb और room जो बोला है वही कर लेना है इसको फिर done कर देंगे तो यह देखिए उपर में आपको super studio दिख जाएगा आपके उसके नीचे में यह buttons दोस्तों मैंने अभी बताया था आपको जो audio mode में आप गा लेंगे उसके बाद इस पे जो click करते हैं तो फिर से आपके background में आपने जो गाया है वो recording play होगा आपको बस expression देना है अच्छे से उसके बाद क्या होगा output में आपका vocal और audio दोनों record हो जाएगा और अच्छे से match होगा अच्छा लगेगा तो उसे आप वीडियो को आप बार बार repeat भी कर सकते हो इसे आपका vocal वाला जो मतलब audio होगा वो delete नहीं होगा तो वो भी आप यहां से कर लिजेगा यह सब कुछ करने के बाद दोस्तों आपको continue पर लिक कर देना है यहाँ पर description में आपको अपना जो भी नाम लिखना है song के regarding description में यहाँ पर भर देना है और कुछ चीज आपको mention करना है जैसे कि hashtag देखे आपको duet of the week यह लिखना है हमेशा याद रखेगा इसे क्या होगा आपके song जब recommend होगे तो duet of the week में winner भी आप तभी होगे जब आप यह mention करेंगे और एक दोर चीज trending हमेशा करेगा trending topic में भी आपका यहाँ से आप अपना picture भी ले सकते है आपने cover song के लिए अपना picture भी add कर सकते है वीडियो song जब करेंगे तो आपको अपने वीडियो song से भी आपको recommends करेगा picture तो वहाँ भी select गर सकते है यह public button तो आप जानते होंगे song को lock करने के लिए होता है जो अभी आप लोग कर लीजिए public करेंगे तो आपके सारे public में मतलब हो जाएगा यहाँ पे invite आपके जो followers हैं हमेशा इसको on ही रखना है तब ही जाके उसको invite में notification में यह सो होगा इतना सब कुछ कर लेने के बाद दोस्तो आपको यह save कर देना है तो automatic यह तो मैंने अभी solo गाया है invite आपका direct सब के profile में जाएगा इस तरह से आप अपने HD recording कर सकते हैं यह हमेशा याद रखना है और एक दो points और मैं आपको बता दू दोस्तो जब आप song गाते हैं तो हमेशा याद रखे ऐसे room में गाये जहाँ पे बाहर के sound बिल्कुल अंदर नहीं आता हो जैसे अभी आप सुन रहे होंगे थोड़ा थोड़ा sound मेरे अगल बगल में मेरे बच्चे सब बोल रहे हैं तो यह नहीं होना चाहे क्योंकि आपके joiner जो होते हैं उनको यह पसंद नहीं होता है और जब भी आप गाये तो fan का switch off रखे यह सब कुछ-कुछ बाते आप त्यान रखेंगे तो आपके sound बिल्कुल ही अच्छा और HD quality में होगा I hope दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा हम ऐसे वीडियो आपके लिए बहुत सारे बनाए हैं जिसका link आपको description में दे दूगा या आप हमारे playlist small tips में देख सकते हैं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में